नमस्कार दोस्तों, मैं राजेश INANIYA आपका स्वागत करता हूं मेरे YouTube चैनल INANIYA EDUCATION में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे रीट भर्ती 2018 से संबंधित जो ज़रूरी कागजात या दस्तावेज है उनके बारे में बात करेंगे। साथ ही इससे संबंधित दिशा निर्देश से संबंधित ये पार्ट थ्री का वीडियो है। इससे पहले दो पार्ट के वीडियो आ चुके हैं, अगर आपने वो नहीं देखे तो वो भी देख लें, बहुत ही ज़रूरी वीडियो है वो भी, और उसमें भी बहुत ही जो आपकी ज़रूरी इन्फॉर्मेशन दी गई है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे इस कलर का एक बटन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करें। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको इस टाइप का नज़र आएगा और चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। उसके सामने बेल आइकन आएगा, उसको क्लिक कर दें, जिससे कि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। कुछ अभ्यर्थी जो न्यूज़ है वो ढूंढते रहते हैं और उनको यूट्यूब पर नहीं मिलती ऑथेंटिक न्यूज़ या सही न्यूज़, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे कि अपना आप उनको ये न्यूज़ मिलती रहे। अब हम बात कर लेते हैं कि रीट भर्ती के लिए जो अभी फॉर्म फिल होने वाले हैं पाँच तारीख का, जैसा कि आपको पता है तीन तारीख से स्टार्ट हो रहे थे, उनमें डिले करके अब पाँच तारीख का कर दिया है। और अभी तक जो उनके जिला वाइज वैकेंसी है, नंबर ऑफ पोस्ट है, वो अभी जारी नहीं हुए, उनके बाद ही पोस्ट जो ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होंगे। और साथ ही साथ इनके लिए जो फॉर्म कागजात चाहिए अर्थात दस्तावेज क्या चाहिए, डॉक्यूमेंट, वो आपको ज़रूरी होने चाहिए आपके पास, ताकि आप फॉर्म फिल में आसानी रहे। और साथ ही इसमें जो आपको फॉर्म बताएंगे वो काउंसलिंग के टाइम भी जो आपको ज़रूरी है वो भी बताए जाएंगे। मैं आपको बता दूंगा कि कौन-कौन से फॉर्म फॉर्म के टाइम चाहिए और कौन से काउंसलिंग के टाइम चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं जो आवश्यक दस्तावेज है उनकी। सबसे पहले आपके पास अगर काउंसलिंग का ये पहला है, ये काउंसलिंग के लिए कि ऑनलाइन फॉर्म जो अभी आप पाँच तारीख के बाद भरोगे उसकी प्रतिलिपि आपके पास होनी ज़रूरी है। उसके बाद अगर आप फॉर्म भरने जा रहे हो तो यहाँ पर आपके टेंथ की मार्कशीट होनी चाहिए और काउंसलिंग के लिए मार्कशीट और उसका प्रमाण पत्र होता है वो दोनों आपके पास होने चाहिए। और उसके बाद आपके ट्वेल्थ की मार्कशीट होनी चाहिए फॉर्म के वक्त और तथा काउंसलिंग के टाइम उसके ट्वेल्थ की मार्कशीट और वहाँ पर आपके प्रमाण पत्र की आवश्यकता पड़ेगी। उसके बाद आपके यहाँ पर फाइनल या स्नातक या मार्कशीट कह सकते हैं, इसकी मार्कशीट तथा इसकी जो डिग्री है उसकी ज़रूरत पड़ेगी काउंसलिंग के टाइम। मार्कशीट आपके ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पर जब आप फॉर्म फिल करेंगे तथा मार्कशीट व डिग्री दोनों की ज़रूरत पड़ेगी काउंसलिंग के टाइम। अगर आपके पास डिग्री नहीं है या डिग्री नहीं आई तो उसका शपथ पत्र के रूप में आपको एफिडेविट देना पड़ेगा। इसके बाद हम बात करते हैं बीएड। अगर आपने बीएड की है तो बीएड और अगर आपने बीए बीएड और बीएससी बीएड का चार साल का कोर्स किया तो उसकी आपको डिग्री और उसका प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। और साथ ही साथ आपको एक आवश्यक है, यह है आपके यहाँ देख सकते हैं प्रवेश तिथि। आप फॉर्म फिल करना चाहोगे तो आपके पास प्रवेश तिथि होनी ज़रूरी है। अगर आपके पास नहीं है तो आप अभी कॉलेज में जाकर जहाँ से आपने बीएड की है वहाँ से लेकर आ सकते हैं। साथ ही आप उनको कॉल के द्वारा डायरेक्ट पूछ सकते हैं और या फिर वहाँ जाकर आप उनसे पता कर सकते हैं कि आपकी प्रवेश तिथि, ध्यान रहे कि आपकी प्रवेश तिथि आप गलत ना भरें, इससे आपको आगे समस्या हो सकती है। तो इस प्रवेश तिथि का पूरा ध्यान रखें। इसके बाद आपके पास जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, जो कि ओबीसी के लिए आपके छः माह से पुराना ना और एस सी एस टी के लिए आपके कितना भी पुराना हो सकता है, लेकिन इतना पुराना भी नहीं हो कि उसमें कुछ भी पढ़ा ना जा सके, अर्थात साफ सुथरा एकदम दिखाई देना चाहिए कि हाँ प्रमाण पत्र है। उसमें अगर कहाँ कुछ अक्षर दिखाई नहीं दे रहे हैं या फिर उसके आ, कहीं से काट छाँट है तो वो काम नहीं करेगा, आप नया बना लें, और अगर पुराना कितना भी है तो वो चल जाएगा। ये आपके प्रमाण पत्र दोनों जगह चाहिए। अब हम बात करते हैं मूल निवास, जो कि काउंसलिंग के टाइम चाहिए। कितना भी पुराना हो सकता है, लेकिन आपके ये है कि इसमें मैक्सिमम दस साल दिया हुआ है, उससे पुराना नहीं और लेकिन साफ और अच्छी तरह दिखाई देने वाला होना चाहिए। इसके बाद अगर आप विकलांग हो तो विकलांग प्रमाण पत्र होना चाहिए आपके पास, अगर उसकी कैटेगरी का आप लाभ लेते हैं तो। अगर आप विकलांग हैं और विकलांग कैटेगरी का लाभ नहीं लेते हैं तो आपको प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं है। विधवा के लिए विधवा का जो सर्टिफिकेट है उसके साथ उनके पति के मृत्यु प्रमाण पत्र और उनके पुनः विवाह नहीं करने का शपथ पत्र और साथ ही उनके जो विधवा होने का है वो भी शपथ पत्र होना चाहिए। तलाकशुदा के लिए कोर्ट का ऑर्डर और उनके पुनः विवाह नहीं करने का शपथ पत्र होना चाहिए। और जिनका विवाह हो रखा है उनके लिए विवाह प्रमाण पत्र होना चाहिए। और जिनका फॉर्म फिल करते वक्त विवाह नहीं है और उसके काउंसलिंग के टाइम विवाह हो चुका है तो उनको भी डरने की जरूरत नहीं है। काउंसलिंग के टाइम आप एफिडेविट दे सकते हैं। एक ज़रूरी सूचना ये भी है कि अगर किसी भी डॉक्यूमेंट में किसी भी प्रकार का आपके प्रॉब्लम्स है या मिसप्रिंट है या फिर आप कह सकते हैं कि कहीं भी गड़बड़ है या कोई भी स्पेलिंग में कमी है या फिर स्पेलिंग में गलती है, तो आपको निश्चिंत होकर उसमें एक एफिडेविट लगाना है। जान रहे हैं एफिडेविट की फ़ोटोकॉपी नहीं लगानी है, एफिडेविट मूल लगाना है। जो आप एफिडेविट बनाते हैं दस रुपये या सौ रुपये या पचास रुपये के प्रमाण स्टाम्प पर, तो उस एफिडेविट की फ़ोटोकॉपी नहीं लगानी है, ये आपको ध्यान रखना है। एफिडेविट खुद ही देना है, लेकिन उसकी फ़ोटोकॉपी आप अपने पास रख सकते हैं। ये ध्यान रहे किसी भी प्रकार की अगर आपके पास गलती है किसी भी डॉक्यूमेंट में और कहीं भी कोई कमी है तो आप उसकी एफिडेविट दे दें ताकि वो मामला आपके किसी प्रकार से गड़बड़ ना हो। साथ ही साथ आपके काउंसलिंग के टाइम ये जो यहाँ से हैं ये काउंसलिंग के टाइम चाहिए। यहाँ पर जो इनके चरित्र प्रमाण पत्र हैं वो आपके चाहिए। आपके दो चरित्र प्रमाण पत्र होने चाहिए, वो भी अलग अलग गजस्टेड ऑफिसर द्वारा साइन किए और सील के साथ किए हुए होने चाहिए।
इसके साथ ही आपके पास ये शपथ पत्र जो मैं बता रहा हूँ ये होना ज़रूरी है। ये उस टाइम ज़रूरी है जिस टाइम आप काउंसलिंग के लिए जाएंगे। अभी बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जो श्योर हो चुके हैं कि हमारा सिलेक्शन होगा, उनके लिए ये प्रमाण पत्र और ये डॉक्यूमेंट होने ज़रूरी है। इसमें मैं बता देता हूँ आपके संतान संबंधी, धूम्रपान संबंधी, अर्थात हम धूम्रपान नहीं करेंगे और ना ही करते हुए कभी पाए जाएंगे, दहेज नहीं लेंगे और ना ही हमने दहेज लिया अगर शादी हुई है तो। शौचालय, घर में शौचालय बना होना चाहिए और शौचालय का यूज़ होना चाहिए। इससे संबंधित शपथ पत्र एक से अधिक पत्नियां नहीं होनी चाहिए, एक से अधिक पति नहीं होने चाहिए। ये शपथ पत्र आपको इसमें ध्यान रखना है कि आपको पचास रुपये के स्टाम्प देना है। और साथ ही एक महत्वपूर्ण है वो है आपके यहाँ पर रीट या आर टेट का प्रमाण पत्र। ये जो फॉर्म भरने जाएंगे तब भी ज़रूरत पड़ेगी और जब आपके काउंसलिंग हो उसी उसी टाइम भी ज़रूरत पड़ेगी। इसमें आपको ध्यान रखना है उसी प्रमाण पत्र को यूज करें जिसमें अधिकतम अंक है, चाहे रीट का हो चाहे आर टेट का हो, जिसमें अधिकतम अंक है उसी को स्कैन कराएं और उसी के आधार पर अपने नंबर जोड़ें ताकि आपका सिलेक्शन हो सके। साथ ही इसमें एक बात और भी ध्यान रखनी है, अगर आपके पास रीट और आर टेट में अलग अलग विषय से अगर आपने कर रखी है और एक में आपके इंग्लिश और संस्कृत है और एक में आपके हिंदी और संस्कृत है और आप हिंदी और संस्कृत दोनों की योग्यता रखते हैं तो दोनों को फॉर्मों को आप यूज़ कर सकते हैं, दोनों के अलग अलग फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं। उनमें आप दोनों सब्जेक्ट में फॉर्म फिल भी कर सकते हैं अगर आप उनमें स्नातक या ग्रेजुएशन आपने उन सब्जेक्ट में किया हुआ है तो। तो इन डॉक्यूमेंट का आप ज़रूर ध्यान रखें और इन डॉक्यूमेंट को, इसमें जो महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट है ये प्रवेश तिथि आपको ध्यान होनी चाहिए, नहीं है तो आप इसको एक बार कलेक्ट ज़रूर कर लें। साथ ही इसमें जो ये प्रमाण पत्र दिए गए हैं इनको भी बनाने की कोशिश करें। और साथ ही साथ आपके जिस टाइम काउंसलिंग के अंतिम टाइम के बाद ज्वाइनिंग का होगा उस टाइम एक और वीडियो बना दिया जाएगा, उसमें आपके पुलिस वेरिफिकेशन और मेडिकल चाहिए, वो केवल ज्वाइनिंग के ही टाइम चाहिए, काउंसलिंग के टाइम उनकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। साथ ही साथ आपके अन्य किसी प्रकार के जो डाउट है वो भी यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें कोई भी क्वेश्चन किसी भी प्रकार का किसी से संबंधित भी हो, और अन्य जो भी एडिशनल से संबंधित भी वीडियो है और फॉर्मूला जो सत्तर तीस का लग रहा है उससे संबंधित भी वीडियो बना रखा है। साथ ही साथ आपके जो भी डाउट है उनसे संबंधित और जो रीट की कट ऑफ है उसकी भी अनुमानित कट ऑफ मैंने बना रखी है। साथ ही आप कितने प्रकार से फॉर्म भर सकते हैं, किस प्रकार फॉर्म फिल कर सकते हैं, क्या फॉर्म में प्रॉब्लम आ रही है, उन सभी का मैंने वीडियो बना रखा है। फिर भी आपके कोई प्रॉब्लम है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें, क्योंकि वीडियो के नीचे इस टाइप का एक बटन दिखाई देगा, इसको क्लिक करें, वो इस टाइप का हो जाएगा तो वीडियो लाइक हो जाएगा। साथ ही साथ आप वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को शेयर करने के लिए इस टाइप का एक आपको बटन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करें। उस पर क्लिक करते ही वीडियो व्हाट्सएप और फेसबुक पर आप शेयर कर सकते हैं।
ये सभी काम आप मुझे सपोर्ट करने के लिए ज़रूर करें ताकि मैं और अच्छे और आपके लिए इंफॉर्मेशनल वीडियो ला सकूं। धन्यवाद दोस्तों।